Hello guys, welcome back to Solution Mitra. So दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन है two point charges Q one and Q two equal to two microcoulomb are fixed at plus three metre and minus three metre. तो यहाँ पे देख सकते हो आप क्यू वन और क्यू टू दो चार्जेस है, दो दो माइक्रोकूलम के हैं, इस प्रकार से रखे गए हैं कि एक क्या है प्लस का थ्री मीटर पे है तो एक माइनस का थ्री मीटर पे है। फिर क्या कह रहा है, एक third particle of mass one K G, एक थर्ड पार्टिकल एक ग्राम मास है जिसका क्यू थ्री यहाँ पे जैसे ये थर्ड पार्टिकल है, इसको जो जिसकी वैल्यू दे रखी है माइनस फोर माइक्रोकूलम, इसको हमने चार मीटर से रिलीज किया, यानी कि यहाँ से रिलीज किया, चार मीटर की जो हाइट है उससे रिलीज किया है। तो हमें इसकी find the speed of the particle as it reaches to the origin. जब ये यहाँ origin पे पहुँचेगा इसकी हमें क्या करना है, स्पीड फाइंड करनी है। तो हमें ये कंडीशन दे रखी है। तो यहाँ पे सीधे सीधे देखो, यहाँ पे ये कैसे फाइंड कर सकता हूँ मैं स्पीड। तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, मैं यहाँ पे लगाऊंगा आपका conservation of sorry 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 conservation of क्या आपका mechanical energy, conservation of mechanical energy, ये वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी क्या कहता है कि जो हमारा इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी है और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है वो किसके बराबर होगा, इसका फाइनल पोटेंशियल एनर्जी के बराबर और फाइनल काइनेटिक एनर्जी के बराबर। ये कहता है हमें कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी। अब यहाँ पे देखो इससे हम कैसे इसकी स्पीड निकाल सकते हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहले देखो ये क्यू थ्री यहाँ पे रखा गया है ना, तो इस पे फोर्स कौन कौन से लग रहे होंगे। देखो क्यू टू और क्यू वन दोनों के कारण इस पे फोर्स लगेगा। क्यू टू क्या है आपका टू माइक्रोकूलम प्लस का है, ये भी क्या है प्लस का है, तो देखो ये माइनस का है, तो ये क्या करेंगे अट्रैक्ट करेंगे क्यू वन क्यू टू इसको, तो ये अपनी तरफ इस, इस डायरेक्शन में कर रहा होगा अट्रैक्ट, ये अपनी तरफ इस डायरेक्शन में कर रहा होगा अट्रैक्ट। तो जो एफ नेट लगेगा दोनों के कारण जो नेट फोर्स लगेगा वो किस डायरेक्शन में लगेगा, तो वो बिल्कुल जो वाई एक्सेस है उसके अलोंग लगेगा नीचे को, इस प्रकार से एफ नेट यहाँ को लगेगा, ठीक है। तो ये एफ नेट इधर से इधर को लग रहा होगा, इस प्रकार से मैं ये बता सकता हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो ये हमारा तीन मीटर है, देखो origin से यहाँ तक की डिस्टेंस तीन मीटर है, ये हमें दे ही रखी है फोर मीटर है। अगर मैं ये डिस्टेंस निकालना चाहूँ तो पाइथागोरस प्रमेय से हम क्या कर सकते हैं, आसानी से ये डिस्टेंस निकाल सकते हैं। ये क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज, तो ये क्या करना है हमने कर्ण निकालना है, तो क्या हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से ये फाइव मीटर मिल जाएगा। ऐसे ही यहाँ भी ये थ्री मीटर है, ये फोर मीटर है, तो ये भी क्या हो जाएगा फाइव फाइव मीटर हो जाएगा। अब ये सारी चीज़ें हमने इनिशियली इतना हमने डाटा मिल चुका है, हमने इतना डाटा अपना जो है कि उसको सिंप्लीफाई कर दिया है। अब यहाँ पे सीधे सीधे आप वैल्यू देखनी है। सबसे पहले देखो U initial, kinetic energy initial देखनी है, तो वो क्या हो जाएगी वन बाई फोर पाई, क्या हो जाएगा वो, वो हो जाएगी one by four pi epsilon zero into क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा जितने भी सिस्टम बन रहे हैं चार्जेस के, दो दो चार्जेस के, उनको लिख दो। सबसे पहले बन रहा है क्या आपका क्यू वन क्यू टू का, ये तो बन ही रहा है क्यू वन क्यू टू, इनके बीच की distance R one two two, किस केस में बोल रहा है इनिशियल के केस में, तो मैंने एक छोटा आई लिख दिया यहाँ पे। प्लस क्या हो जाएगा, एक सिस्टम बनेगा कौन सा क्यू वन और क्यू थ्री का, क्यू वन Q three इनके बीच की डिस्टेंस आर वन थ्री मैंने इनिशियल केस लिख दिया कि इनिशियल है। ऐसे ही एक बनेगा क्यू टू क्यू थ्री का, Q two Q three divide by क्या हो जाएगा आर टू टू थ्री के बीच की डिस्टेंस, कौन सा वाले कंडीशन में, इनिशियल के कंडीशन में, plus kinetic energy initial. Initially इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, यहाँ पे तो ये क्या है स्टेशनरी मतलब स्थिर अवस्था में है, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी शुरू में क्या रही होगी, जीरो रही होगी, तो प्लस का जीरो बराबर क्या हो जाएगा, ऐसे ही फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा one by four pi epsilon zero. ऐसे ही यहाँ पे भी सेम सिस्टम सिस्टम बन रहे होंगे, सिर्फ यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिर्फ यहाँ पे आएगा आपका क्या इनिशियल की जगह final R one two two इनके बीच की डिस्टेंस यानी कि फाइनल वाले के बीच की डिस्टेंस। ऐसे ही Q one Q three divide by क्या हो जाएगा R one two three final. ऐसे ही Q sorry Q two Q three और इनके बीच की distance R two two three final, ये हो जाएगा आपका प्लस इनके भी फाइनली यहाँ पे कुछ ना कुछ जब ये origin पे पहुँच गया होगा, यहाँ से यहाँ आ गया, फाइनल का फाइनल का मतलब है कि जब ये क्यू थ्री यहाँ से आया यहाँ आ गया है, तो अब देखो यहाँ पे डिस्टेंस भी चेंज हो जाएगी, है ना, तो मैं वही अभी बताऊँगा। तो यहाँ पे इसकी कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी, तो हमें पता नहीं है, तो हमने लिख दिया वो किस कितनी है, इसकी kinetic energy half M V square के बराबर है। यहाँ तक आपकी समझ में आ गया। आप यहाँ पे देखो R one two two final का केस देखूँ मैं, चाहे R one two two initial का केस देखूँ, दोनों में क्या होगी, डिस्टेंस सेम होगी। कैसे, यहाँ पे देखो R one two two one two two जब यहाँ से यहाँ फाइनल की बात हो रही है, तो फाइनल के केस में जब यहाँ पे आया ये, इनिशियल के केस में जब यहाँ था ये, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस तो सेम ही थी ना, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी थी, तो वो कितनी थी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस तीन और तीन कितना हो जाएगा छः मीटर है। तो अब यहाँ पे पहले तो वैल्यू पुट करके देखो, तो ये वैल्यू पुट करूँगा मैं अगर इसमें, तो सबकी वैल्यू पुट करना शुरू करो। सबसे पहले क्या हो जाएगा, ये nine into ten power nine हो जाएगा, अंदर इसकी वैल्यू पुट करो तो Q one Q two, Q one Q two कितना है जी, ये देखो दो और दो ये हो जाएगा ना, दो गुणा गया दो माइक्रोकूलम में है। हाँ तो यहाँ देखो सब माइक्रोकूलम में है, तो देखो जैसे मैं यहाँ पे क्यू वन क्यू वन यानी कि जैसे मैं क्यू वन और क्यू टू की बात कर रहा हूँ, इनको कूलम में चेंज करना है तो ten to power minus six के यहाँ मल्टीप्लाई करूँगा, ten to power minus six यहाँ मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना हो जाएगा ten to power minus twelve हो जाएगा ऊपर। ऐसे ही इसमें भी ten to power minus twelve आ रहा होगा, इसमें भी आ रहा होगा, तो वो मैंने पहले क्या कर दिया, बाहर ले लिया कॉमन, तो ten to power minus twelve मैंने बाहर कॉमन पहले ही ले लिया। अंदर क्या बचा, Q one Q two, Q one into Q two दोनों प्लस के हैं तो दो गुणा आ गया दो, दो गुणा गया दो कितना हो गया चार, डिवाइड बाय क्या हो जाएगा इनके बीच की डिस्टेंस, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी तो छः हो जाएगी, तीन और तीन कितना है छः है, देखो क्यू वन और क्यू टू तीन ये और तीन ये, तीन और तीन कितना हो गया छः, तो चार बटे छः बचा, plus Q one Q three, Q one Q three ये वाला जाए तो क्यू वन देखो कितना है दो, क्यू थ्री कितना है माइनस का फोर, तो दो गुणा गया माइनस का फोर कितना हो जाएगा माइनस का एट हो जाएगा, दो चौको आठ है ना, माइनस का आठ, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, इनिशियल के केस बोल रहा है, इनिशियल के केस में जब यहाँ था ये तो कितना है इनके बीच की डिस्टेंस तो फाइव है, प्लस क्या हो जाएगा Q two Q three, Q two Q three क्या है जी, क्यू टू ये है क्यू थ्री ये है, तो दो गुणा गया माइनस का फोर कितना हो जाएगा फिर से माइनस का एट हो जाएगा क्यू टू क्यू थ्री, और डिवाइड बाई इनके बीच की डिस्टेंस, इनके बीच की डिस्टेंस इनिशियल के केस में कितना है तो फाइव है, तो फाइव ये लिख दी।
इक्वल टू क्या हो जाएगा ये, ये वाला one by four pi epsilon zero, फिर से nine into ten to power nine, ठीक है जी। और यहाँ पे इनकी वैल्यू रखो Q one Q two, Q one Q two फिर से कितना हो जाएगा, दो गुणा गया दो फोर। अच्छा हाँ यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, ये फिर से माइक्रोकूलम में, तो यहाँ पे भी ten to power minus twelve क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा। इंटू क्या हो जाएगा अंदर, इंटू हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा फोर बटे कितना हो जाएगा, ये तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस फाइनल के केस में भी कितनी होगी, सेम रहेगी, तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या आ गई, सेम आ गई। ऐसे क्यू वन क्यू थ्री करूँगा तो दो गुणा आ गया माइनस का फोर कितना हो जाएगा, माइनस का एट हो जाएगा। अब इनके बीच की डिस्टेंस देखो फाइनल के केस में, फाइनल जब यहाँ पे आ गया है, अब यहाँ पे आ गया ये, तो अब इनके बीच की डिस्टेंस फाइव मीटर नहीं लूँगा, अब कितना लूँगा इनके बीच की डिस्टेंस, जब ये यहाँ origin पे होगा तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, थ्री। ऐसे कितना हो जाएगा क्यू टू क्यू थ्री कितना हो जाएगा, दो गुणा गया माइनस का चार माइनस का आठ, और इनके बीच की डिस्टेंस यहाँ पे देखो ये यहाँ पे आ चुका है, तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। तो यही चीज़ मैं कह रहा था, ये बदल जाएगी, ठीक है। और प्लस का ये प्लस का हाफ एम we square अपनी जगह रहने दिया। अब इसको सिंप्लीफाई करो जितना हो पाता है, तो ये हो जाएगा कितना, नाइन इंटू ऊपर कर देता हूँ, नाइन इंटू कितना हो जाएगा ये टेन टू पावर बचेगा माइनस का थ्री, और अंदर इसको सिंप्लीफाई करो तो अंदर ये सिंप्लीफाई होगा कितना बचेगा, चार बटे छः, ये बचेगा आपका माइनस का सोलह बटे पाँच बराबर इतना, इधर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फिर से ये भी हो जाएगा नौ गुणा आ गया दस की घात माइनस का तीन, अंदर क्या बचेगा यहाँ पे, तो अंदर बचेगा ये चार बटे छः और ये बच रहा है कितना माइनस का सोलह बटे तीन। ये तो खैर आपका मतलब कैलकुलेशन है, ये तो आप आसानी से आप खुद भी कर सकते हो। Half M V square, M V square देखो मास, मास हमें दे रखा था वन ग्राम का था वो पार्टिकल, तो वन अगर मैं यहाँ पे मास लिखूँ तो वन इंटू यहाँ पे किलोग्राम में लिखना पड़ेगा, तो ये ग्राम में था तो वन ग्राम को किलोमीटर में चेंज, सॉरी किलोग्राम में चेंज करेंगे तो माइनस का ten to power, ten to power minus three का मल्टीप्लाई किया तो के जी में चेंज हो गया ग्राम, इंटू क्या हो जाएगा we square अपनी जगह ज्यों का त्यों। यहाँ तक आपके समझ में यह आया होगा। अब यहाँ से देखो इसको फिर से सिंप्लीफाई करूँगा तो कैसे कर सकता हूँ जी, अंदर इसको सिंप्लीफाई करो जी तो ये हो जाएगा बीस, बीस में से कितना जाना पड़ेगा माइनस का सिक्स, ओहो तो ये बच रहा है आपका नौ गुणा आ गया दस की घात माइनस का तीन, और इंटू ये बच रहा है माइनस का कितना, सोलह चौका छियानवे, छियानवे में से बीस घटाओ कितना बचेगा छिहत्तर, माइनस का सेवेंटी सिक्स बटे थर्टी ये बच रहा है जी। इक्वल टू यहाँ बच रहा है आपका कितना, नौ गुणा आ गया दस की घात माइनस का तीन। अब ये इस, इस वाले टर्म को मैं इधर ही ले लेता हूँ, इधर वाली टर्म को इधर ले लूँगा तो ये हो जाएगा माइनस का, है ना, माइनस का nine into ten power minus three, और ये बचेगा कितना, आ, ये हो जाएगा तीन चौको बारह, सोलह चौका छियानवे, तो छियानवे में से बारह घटाओ जी कितना बचेगा माइनस का चौरासी, तो ये बच रहा है माइनस का एट्टी फोर डिवाइड बाय कितना, अच्छा यहाँ पे ये, ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो सकता था, इसका तो सिक्स ही आ जाएगा वैसे भी, तो ये हो जाएगा हमारा कितना ये हो जाएगा आपका चार में से घटाऊँगा मैं कितना, तीन सोलह दूनी बत्तीस, है ना, तो बत्तीस घटाओ जी, बत्तीस, बत्तीस में से चार घटाए तो बचा माइनस का एट्टी ट्वेंटी एट, माइनस का अट्ठाईस बटे कितना छः, ये बच रहा है यहाँ पे। और इधर बचेगा ये हाफ, हाफ यानी कि half into ten to power minus three into V square, ये बच रहा है। इसको सिंप्लीफाई करो तो ये बचेगा हमारा nine into ten to power minus three common आ गया, और ये बचा माइनस का seventy six by thirty minus का ट्वेंटी एट बाई सिक्स, तो छः पंजा तीस। हाँ, इसको सिंप्लीफाई करके देख लो यार, ये कितना बच रहा होगा ये, चलो मैं ये एक सिंप्लीफाई करके सीधे बता, तो ये बच रहा है यहाँ पे कितना सिक्सटी फोर बाई कितना बच रहा है आपका, सॉरी मल्टीप्लाई मैं कर देता हूँ इसको भी, सिक्सटी फोर बाई बच रहा है आपका थर्टी, ये बच रहा है। कैसे, थर्टी और सिक्स का एलसीएम लिया, फाइव, फाइव से मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पे ये वन फोर्टी आ रहा है, वन फोर्टी में से सेवेंटी सिक्स करोगे माइनस ये प्लस का आ जाएगा ना वन फोर्टी, क्योंकि माइनस माइनस का क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ऐसे करके सिंप्लीफाई करके six sixty four by thirty आ रहा है, इक्वल टू इक्वल टू इसको भी इधर ला लो आप, ये हो जाएगा इंटू टू भी ऊपर चला जाएगा, अपॉन में आ जाएगा टेन टू पावर माइनस थ्री, ऊपर जाएगा तो ये भी प्लस का क्या हो जाएगा ten to power three, ten to power three, ten to power three cancel हो जाएगा। और ये क्या बच रहा है यहाँ पे, ये बच रहा है पंद्रह, पंद्रह से इसको डिवाइड करके देखो, इधर बच रहा है ये वी स्क्वायर ना, इधर वी स्क्वायर, तो ये बच रहा है आपका वी स्क्वायर बराबर कितना बच रहा है आपका, हम्म, नौ गुणा आ गया पंद्रह से डिवाइड करो इसको, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह से पैंतालीस, पंद्रह चौको साठ गुणा आ गया कितना हो जाएगा, पंद्रह चौको साठ, फोर पॉइंट कितना आ जाएगा, चालीस बच रहा है, पंद्रह चौको साठ, चार, पंद्रह दिया पैंतालीस, हाँ, पंद्रह दूनी तीस, दस, पंद्रह छः नब्बे, हाँ ये खैर लंबा जाएगा, ऐसे ही बच रहा है। तो ये इसको अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये लगभग लगभग कितना आ रहा है, छत्तीस के समथिंग आ रहा है, छत्तीस पॉइंट समथिंग ना, नौ छक्का चौवन हासिल बाई पाँच, नौ दूनी अठारह, अठारह और पाँच कितना हो जाएगा तेईस, दो बचा, नौ चौका छत्तीस, छत्तीस और दो अड़तीस, अड़तीस दशमलव कितना बच रहा है ये समथिंग, थर्टी एट पॉइंट आपका बच रहा है three, thirty eight point three something आ रहा है ना ये। और वी कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा रूट का थर्टी एट पॉइंट थ्री। और ये अगर आप इसको वैल्यू निकाल के देखोगे, इसको सिंप्लीफाई करके, तो ये आएगा लगभग सिक्स पॉइंट टू, कितना आएगा सिक्स पॉइंट टू, तो इतना मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। तो देखा आपने कि हमने कैसे इसकी वेलोसिटी फाइंड की, जबकि हमारा ये क्यू थ्री यहाँ से लेके origin पे आ गया होगा। सिर्फ हमने क्या लगाया, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगाया, बाकी सारा कॉन्सेप्ट तो आपको पता ही था। I hope जो ये कॉन्सेप्ट था आपकी समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमें इसी प्रकार की वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे।